Hello यार guys, welcome back to this channel. So guys कैसे हो? I hope आप सभी लोग बढ़िया ही होंगे। गाइस आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने Redmi 8a phone में fingerprint lock किस तरीके से सेट करें। गाइस ये जो फ़ोन है, यहाँ पर जब आप इस फ़ोन की सेटिंग में जाके चेक करते हो तो यहाँ पर आपको जो fingerprint lock की सेटिंग है वो नहीं मिल पाती। और यहाँ पर जब आप इस फ़ोन की बैक में चेक करते हो तो यहाँ पर आपको जो fingerprint का सेंसर होता है वो भी नहीं मिलता। लेकिन गाइस यहाँ पर fingerprint lock लगाने के लिए आपको यहाँ पर दूसरी सेटिंग मिल जाती है, जिसे करके गाइस आप अपने फ़ोन के डिस्प्ले पर यहाँ पर काफ़ी बढ़िया तरीके से fingerprint lock लगा पाओगे और उसका यूज़ कर पाओगे। आज के इस वीडियो में आपको वही सेटिंग बताने वाला हूँ और Redmi 8a में डिस्प्ले पर fingerprint lock लगा के दिखाने वाला हूँ। सो आज के इस वीडियो को पूरा फुल वॉच कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन पे आल पर प्रेस कर दीजिएगा। सो गाइस आपको यहाँ पर display fingerprint lock लगाने के लिए सबसे पहले आपके फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है। फ़ोन की सेटिंग को ओपन करने के बाद गाइस आपको यहाँ थोड़ा नीचे आ जाना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपका जो स्क्रीन लॉक है उसे यहाँ पर आपको सिंपली से दे देना है। स्क्रीन लॉक को देने के बाद आपको यहाँ पर टर्न ऑफ स्क्रीन लॉक का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ से आपने जो भी लॉक सेट किया था उसे सिंपली से रिमूव कर देना है। रिमूव करने के बाद आपको यहाँ पर बैक आना है और यहाँ पर आपको क्या करना है गाइस, थोड़ा ऊपर आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा थीम्स का, तो आपको ये जो थीम्स वाला ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है। जैसे गाइस आप यहाँ पर थीम्स पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर गाइस कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको शो होने लग जाएगा। तो आपको यहाँ पर क्या करना है गाइस, आपको ऊपर एक सर्च का ऑप्शन मिलेगा तो सर्च पे जाना है और यहाँ पर आपको सिंपली से गाइस कुछ इस तरीके से सर्च कर लेना है fingerprint. कुछ इस तरीके से fingerprint डिस्प्ले आपको यहाँ पर लिख के और सर्च कर देना है। जैसे ही सर्च करोगे तो आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। तो आपको यहाँ पर सेकंड नंबर पे एक ऑप्शन मिलेगा कोडेक्स यूआई का, तो आपको सिंपली से इस पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर गाइस आपको कुछ इस तरीके का ऑप्शन मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पर सिंपली से एक फ्री वाली बटन मिलेगी, तो आपको उस पर क्लिक करके पहले तो इसे डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस शो होने लग जाएगा। तो आपको यहाँ पर एक अप्लाई वाली बटन मिलेगी। तो आपको यहाँ पर क्या करना है गाइस, यहाँ पर आपको ऊपर यहाँ पर ऑप्शन शो हो रहे होंगे lock screen, home screen, system icon. तो आपको ये जो टिक है गाइस सिस्टम आइकन और होम स्क्रीन से हटा देना है, ओनली लॉक स्क्रीन पर रहने देना है और यहाँ पर सिंपली से अप्लाई वाली बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे अप्लाई पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर ये जो थीम है अप्लाई होना स्टार्ट हो जाएगी और यहाँ पर थीम अप्लाइड लिख के आ गया है। इसके बाद गाइस आप जैसे अपने फ़ोन को यहाँ पर लॉक करोगे, लॉक करने के बाद जैसे अनलॉक करोगे तो आपको यहाँ पर fingerprint का साइन नीचे कुछ इस तरीके से होगा। आप यहाँ पर जैसे अपना फिंगर रखोगे तो आपका फ़ोन यहाँ पर कुछ इस तरीके से काफ़ी बढ़िया तरीके से अनलॉक हो जाएगा। सो गाइस आज का वीडियो इतना ही। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है उसे प्रेस करके सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching.